नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आशा करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही आम और ज्यादा पूछे जाने वाले सवालों के बारे में। प्रेगनेंसी के दौरान खुजली क्यों आती है? क्या यह खुजली आपके बेबी के लिए हानिकारक हो सकती है? और अगर आपको खुजली हो रही है तो कौन से घरेलू उपाय करके आप इस समस्या को कम कर सकती हैं? तो आइए सबसे पहले हम समझते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान खुजली क्यों होती है। इसका सबसे बड़ा कारण है प्रेगनेंसी हार्मोन्स होते हैं। इन हार्मोन्स के कारण आपकी बॉडी में कुछ बदलाव आते हैं, जैसे स्किन का ड्राई होना। जबकि आपकी स्किन ड्राई हो जाती है तो आपका मॉइस्चराइजर कम हो जाता है और इसके चलते खुजली की समस्या शुरू हो जाती है। खासकर ये खुजली ब्रेस्ट, पेट और थाई एरिया में ज्यादा होती है। इसके लिए आप क्या कर सकती हैं? सबसे पहले नहाने के बाद अपनी स्किन पर अच्छे से मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल करें। ध्यान रखिए, खुजली ज्यादा हो रही है तो दिन में तीन बार भी आप ऑयल या मॉइस्चराइजर का उपयोग कर सकती हैं। इससे आपकी स्किन की ड्राइनेस कम होगी और खुजली की समस्या से राहत मिलेगी। हालांकि कुछ मामलों में खुजली के गहरे कारण भी हो सकते हैं जिनके लिए मेडिकल ट्रीटमेंट की जरूरत होती है, जिसके प्रेगनेंसी के दौरान कुछ महिलाओं को स्ट्रेच मार्क से बचना होता है या स्किन का ग्लो बरकरार रखना होता है। इसके लिए आपको मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल करना चाहिए और बहुत गर्म पानी से नहाने से बचना चाहिए। नहाने के तुरंत बाद जब शरीर थोड़ा गीला हो तभी मॉइस्चराइजर लगाए ताकि स्किन हाइड्रेट रहे। इसके अलावा आप अपने विटामिन या डाइट का खास ख्याल रखें। प्रेगनेंसी के दौरान विटामिन सी भरपूर फल और नींबू पानी का सेवन करना चाहिए। अगर आपको ये नहीं मिलते तो आप विटामिन सी के सप्लीमेंट ले सकते हैं। स्किन की हेल्दी रखने के लिए विटामिन ए भी जरूरी है। आप गाजर, कद्दू, पालक जैसे फूड्स को विटामिन ए ले सकते हैं। फिर डॉक्टर की सलाह से सप्लीमेंट का इस्तेमाल कर सकती हैं। मेडिकल कारणों की बात करें तो सबसे ज्यादा जो रीजन होता है वो स्पेशली आपको सेकंड थर्ड ट्राइमेस्टर में सबसे ज्यादा परेशान करता है। वो आपको जो लीवर एंजाइम की गड़बड़ी के कारण खुजली हो सकती है। जैसे कि अगर आपका बिलीरुबिन लेवल बढ़ता है तो उससे खुजली की समस्या हो सकती है। अगर आपको खुजली ज्यादा हो रही है तो आप अपने लीवर एंजाइम की जांच कराएं और डॉक्टर से परामर्श जरूर करें। इसके अलावा गर्मियों के दौरान ज्यादा धूप से जाने से भी स्किन में दिक्कतें बढ़ सकती है, इसलिए जब भी धूप से निकले सनस्क्रीन का इस्तेमाल जरूर करें। प्रेगनेंसी के दौरान स्किन का सेंसिटिव बढ़ जाती है तो इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर खुजली एक दो बार हो रही है तो यह चिंता की बात नहीं है और इसके लिए आपकी दवाई की भी जरूरत नहीं है। ध्यान रखें, हर समस्या के लिए एक ही उपाय नहीं होता, इसलिए आप अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर करें। अपना ध्यान रखें और हेल्दी रहे। अगर आपको इस वीडियो से मदद मिली हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं आपको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, खुश रहिए, शुभ गर्भावस्था।